नमस्कार। आज हम jaago की शुरुआत करेंगे एक सवाल से, सभी पेरेंट्स के लिए एक सवाल, और वो ये सवाल है कि आप अपने बच्चे को क्या बनाना चाहते हैं। ज़्यादातर जो जवाब मिलते हैं वो होते हैं डॉक्टर, लॉयर या फिर इंजीनियर। जी हाँ, एक स्टडी के मुताबिक ज़्यादातर पेरेंट्स यही चाहते हैं कि उनका बच्चा कोई ऐसी field में जाए, कोई ऐसा करियर बनाए जो एकेडमिकली बहुत स्ट्रांग हो, या फिर वो चाहते हैं कि उन्होंने जो सपना देखा है वो सपना उनके बच्चे पूरा करें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपका ये प्रेशर आपके बच्चे को लेस कम्पिटिटिव बना सकता है? जी हाँ, आज हम jaago में यही जानने की कोशिश करेंगे कि जो पेरेंट्स का प्रेशर होता है करियर बनाने के लिए बच्चों पर, वो कितना बच्चों को नुकसान पहुंचा सकता है और क्या हल निकल सकता है कि आपका सपना भी पूरा हो और बच्चे भी अपना करियर अच्छे से बना सके। आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है career counsellor miss Parveen Malhotra. Parveen ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका jaago में। और साथ ही हमारे साथ हैं साइकोलॉजिस्ट मिस पुनीता। पुनीता जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हर किसी बच्चे में कुछ खास होता है, अपने अपने उनके अंदर क्षमताएं होती हैं जिसमें वो आगे काम करके उसी क्षेत्र में जाना चाहते हैं जहाँ पे वो सक्सेसफुल भी हो सकते हैं। लेकिन बीच में आ जाता है पेरेंट्स का सपना, तो ये सिचुएशन बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हो जाती है। आइए देखते हैं कि क्या है ये इक्वेशन और कैसे इसका हल निकाला जा सकता है।
कहते हैं, सपना वो नहीं जो नींद में आता है, बल्कि सपना तो वो है जो आपकी नींद उड़ा दे। हर इंसान में कुछ अलग, कुछ नया करने की कला होती है, बशर्ते वो अपने भीतर छुपी खासियतों को पहचान सके। क्योंकि जिसने सही मायनों में अपनी खूबी तलाश ली, कामयाबी उसी के कदम चूमती है। जी हाँ, सचिन तेंदुलकर, जिनके बल्ले को जमाना सलाम करता है, उन्होंने अपने हुनर को समझा, तराशा और उसे ही अपना करियर बनाया। पर जरा सोचिए, क्या होता अगर सचिन के पेरेंट्स उन्हें क्रिकेट में करियर संवारने से रोक देते? लेकिन क्या हर माँ-बाप अपने बच्चों की सोच और अपने बच्चों के सपनों की अहमियत को समझ पाते हैं? शायद नहीं। आमतौर पर पेरेंट्स अपने बच्चों की काबिलियत को एजुकेशन से जोड़कर देखते हैं, क्योंकि उनकी नजर में कामयाबी का मतलब डॉक्टर या इंजीनियर बन जाना ही है। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा अपनी जिंदगी में सफल हो, तो उसके सपनों को साकार करने में उसकी मदद कीजिए। और यकीन मानिए, इस तरह आपके बच्चे का जीवन ही नहीं बल्कि आपका नाम भी रोशन होगा।
जी बिल्कुल, अगर आपका कोई सपना है, अगर उसी सपने को आप अपना करियर बनाते हैं तो आप बेशक सक्सेसफुल हो सकते हैं। आपका कोई सपना है, कैसे आप उसमें आगे बढ़ें, इसके लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले इस पूरी साइकोलॉजी को जानते हैं। पुनीता जी, ये क्यों ऐसा होता है कि पेरेंट्स को लगता है कि उनका बच्चा वो ही बने जिसका वो सपना देखते हैं?
सी कंप्लीटली कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत से पेरेंट्स अपनी अनफुलफिल्ड विशेस को अपने बच्चों पे थोपना चाहते हैं।
जी।
And most of the people, बहुत से लोग उसी चीज़ को एस्पायर करते हैं, उसी तरफ देखते हैं और उनको लगता है उसके अलावा और कुछ अच्छा नहीं हो सकता।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अपने आप को सबसे बेहतर प्रूव करने के लिए कि my child is the best वाला जो सीन आता है, तो वो एक सुपेरियॉरिटी अपने आप में भी डेवलप हो जाती है।
जी। जी।
तो most of the parents wants कि my child should get the best.
हम्म, हम्म।
मैंने, हमें ये चीज़ें नहीं मिली हैं, तुम्हें हम ये चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं, तो तुम्हें तो ये करना ही है।
जी।
सो देर, हाँ,
जी, उनको ऐसा लगता है कि उनकी लाइफ में जो कमी रह गई तो वो कमी अ, बच्चों के ज़रिए पूरा करके और वो उसी करियर में वो जा सके।
बच्चों के थ्रू पूरी हो सके।
लेकिन प्रवीण जी, आपको क्या लगता है कि ट्रेंड किस तरफ जा रहा है? क्या लगता है कि पेरेंट्स को कि बच्चा किस field में जाए?
पेरेंट्स जो ये म, अपने बच्चों पर थोपते हैं वो एक तो है कि वो वाइकेरियसली जीना चाहते हैं अपने ब- अपनी ख्वाहिशें अपने बच्चों के थ्रू से, लेकिन दूसरा है कि parents operate out of anxiety.
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
उन जब वो आसपास के उनके कॉलीग्स या वर्कमेट्स, फैमिली मेंबर्स से सुनते हैं कि फ़लाने का बेटा आईआईटी में चला गया या इसका बेटा इतने लाख कमा रहा है, तो ये एक बहुत इनसिक्योरिटी और एंजाइटी क्रिएट करता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और फिर अ, क्योंकि उनके वक्त में जो करियर्स उन्होंने उपलब्ध थे, जो सात आठ करियर्स थे, इंजीनियरिंग, मेडिसिन, लॉ वगैरह, चार्टर्ड अकाउंटेंसी वगैरह, ये जो ट्रेडिशनल कन्वेंशनल करियर्स, तो उनका दायरा तो विस्तृत है उन्हीं करियर्स में, है ना, और उनके जो कॉलीग्स हैं वो भी उन्हीं करियर्स में हैं, तो उनका कंफर्ट लेवल उन्हीं करियर्स में है।
जी, जी। हम्म, हम्म, जी। बहुत ही सिक्योर्ड करियर्स थे। जी। हम्म, हम्म। जी। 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 जी।
तो जब उनका बेटा अगर आके कहता है कि मुझे शेफ़ बनना है या आरजे बनना है या वीजे बनना है या इवेंट मैनेजमेंट में जाना है, तो क्योंकि उनको उन फील्ड्स के बारे में बहुत कम जानकारी होती है, so it is a fear of the unknown.
हम्म, हम्म। जी। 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 Ji.
So security lies in the known and that is what.
जी, आपने जो एक बहुत सही बात कही कि जैसे-जैसे ट्रेंड बदला है, ऑप्शंस ज़्यादा आ गए हैं, लेकिन पेरेंट्स अपने ज़माने के जो ऑप्शंस थे उसी में ज़्यादा सिक्योरिटी फ़ील करते हैं, जो कि गलत भी नहीं है। लेकिन अगर आप कोई ऐसा करियर ऑप्ट करना चाहते हैं जो आज के ज़माने का है, जो आपके पेरेंट्स नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप कोशिश कर सकते हैं कि आप उनको पूरी तरीके से समझाने की कोशिश करें। फिलहाल हमारे साथ हैं सरिता दिल्ली से। सरिता जी, सवाल पूछिए। अ, सरिता जी से हमारा संपर्क टूट गया है। हम बात कर रहे थे कि ये तो एक सिचुएशन आ गई कि पेरेंट्स चाहते हैं कि कोई एक बहुत सिक्योर्ड करियर में जाए, लेकिन अगर कोई बच्चा, जैसे कि प्रवीण जी ने बताया, आरजे है, वीजे है, एक्टर बनना चाहता है, डांसर बन, बनना चाहता है, तो कैसे वो कन्विंस कर सकता है अपने पेरेंट्स को?
सी कैसे कन्विंस कर सकता है वो बहुत, अ, एक एस्पेक्ट जिससे हर बच्चा है, एक, हर एक एडोलेसेंट जूझता है शायद, if you will be, and, uh, जब वो जूझता है तो उसमें एक पेशेंस बनाए रखना बच्चे को, अपनी जो उसकी अपनी भावना है या जिससे वो अटैच है, जो भी काम करना चाहता है, उस पर फर्म बिलीफ रख के अगर करेगा तो उससे बहुत ज़्यादा बेटर होता है।
जी।
कन्विंसिंग द पेरेंट्स अगेन, उनको उस चीज़ में हर स्टेप में इन्वॉल्व करना। बहुत से बच्चे आजकल जो बढ़ते जा रहे हैं, एडोलेसेंट की तरफ जाते हैं, तो बहुत टाइम कुछ करते हैं, आप तो समझोगे नहीं, and most of the time parents also कि तुम नहीं समझोगे।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
So they are learning from their own parents only.
Ji.
But at the same time अगर ये दोनों का बैलेंस दोनों बनाकर रखें, पेरेंट्स भी और बच्चे भी आपस में ये बैलेंस बनाकर रखें कि संयम से किसी बात का सोल्यूशन निकाला जाए, That is the most important aspect.
जी। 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 जी, जैसा कि आपने कहा थोड़ा सा एटीट्यूड में अगर वो बैलेंस लेकर आए तो समझाया जा सकता है।
बहुत चेंज होना चाहिए बोथ पेरेंट्स एंड किड्स।
फिलहाल जी बिल्कुल, फिलहाल हमारे साथ जुड़ी हैं शामली कैलकाटा से। शामली जी अपना सवाल पूछिए।
मैं ये पूछना चाहती हूँ आपसे कि आप लोगों ने जो कह रहा है कि पेरेंट्स अपने बच्चों पर अपना कैरियर थोपते हैं, हैं, हर बच्चों की एक अपनी कैरियर अलग होता है, उनकी सोच अलग होती है, पेरेंट्स की सोच अलग होती है। तो उस समय बच्चों का जो मनोभाव होता है, बच्चों जो मैच्योर्ड नहीं होते हैं, वो कैरियर के बारे में उतना समझ नहीं पाते हैं। हैं, तो ये हमेशा यदि हम बच्चों की ही बात माने तो ये तो एक तरह से बिल्कुल ठीक नहीं है।
जी।
उचित यही होगा कि बच्चों को पेरेंट्स भी समझाएँ कि उनके कैरियर के लिए क्या ठीक है और बच्चे हमारे कितना समझ पाएँगे उस कैरियर को, ये ज़रूर देखना है।
जी शामली जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि एक तालमेल बनाना बहुत ज़रूरी है। ये तालमेल कैसे बन सकता है ये हम जानेंगे। इससे पहले हम बात करेंगे नीलम जी से, जिन्होंने हमें पटना से कॉल किया है। नीलम जी आप अपना सवाल पूछिए।
हाँ हेलो, हम मतलब कहना चाह रहे हैं ना कि जो एलेवेंथ का मेरा बच्चा एग्ज़ाम दे रहा है वो फैशन डिजाइनर बनना चाह रहा है, लेकिन उसमें कुछ मतलब प्रॉब्लम है, वो लड़की जैसा हरकत करता है।
जी। जी।
लड़की जैसे कपड़ा पहनना, मतलब अंदर ब्लाउज वगैरह पहन लेता है,
जी।
देखने में खराब लगता है थोड़ा, उसका मतलब क्या उपाय हमको पता है।
जी नीलम जी, ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि करियर उनका फैशन डिज़ाइनिंग है तो शायद पूरा एक कल्चर को वो अडॉप्ट करना चाहते हैं। पहले हम बात करते हैं शामली जी की प्रॉब्लम पर कि उन्होंने कहा कि ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, पेरेंट्स को लगता है कि वो ही सही है और एक और स्टडी के मुताबिक ज़्यादातर 75% जो पेरेंट्स हैं उनको लगता है कि जो हम बेहतर जानते हैं अपने बच्चों के बारे में। ये कितना सही है और कितना तालमेल बनाया जा सकता है?
सी कितना सही है वो तो बिगनिंग ऑफ द शो में ही क्लियर हो गया कि जो चीज़ हमें पता है वहीं तक जाना।
जी। जी।
और सबसे ज़्यादा जो पेरेंट्स में रहता है कि हाय मैं अपने बच्चे को सिक्योर कर लूँ, ये फियर निकालना बहुत ज़रूरी है in the parents as well.
हम्म, हम्म। जी।
बच्चे तो ऑब्वियसली हर स्टेप पे बचपन से लेकर अब तक एक्सप्लोर कर ही रहे हैं नीचे।
जी।
पेरेंट्स समझते हैं कि हमने तो ये चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लोर की हुई हैं, इनके एवेन्यूज, इनके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस हमें ऑलरेडी पता है, तो तुम इसी चीज़ को मत करो।
जी। जी। जी।
सो that वो चीज़ निकालना अंदर से अपने पेरेंट्स को बहुत ज़रूरी है, because she Also mention कि आप हमें बहुत ज़्यादा उसको बता के उसको पता नहीं है, उसको इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप उसके साथ बैठकर अगर इन्फॉर्मेशन ढूंढो, वो जो भी करियर करना चाहता है आप उसके साथ बैठो, उसके साथ इन्फॉर्मेशन निकालो, क्या क्या एवेन्यूज है, उसके साथ अगर आप डिस्कस करोगे he will become more comfortable.
ji. जी। हम्म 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 हम्म, जी। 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 जी, जैसा कि आपने कहा एक डिस्कशन, बातचीत से बहुत से हल निकल सकते हैं।
बहुत इंपॉर्टेंट है।
अ, यहाँ वक्त हो चला चला है एक छोटे से ब्रेक का। नीलम जी की जो समस्या है उसका हल ढूंढने की कोशिश करेंगे इस ब्रेक के बाद। jaago में आज हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो एक सपना होता है वो अगर करियर बन जाए तो एक इंसान कहाँ तक सक्सेसफुल हो सकता है, लेकिन पेरेंट्स की सोच बीच में आती है, उनके सपने बीच में आते हैं, तो एक तालमेल बनाना भी बहुत ज़रूरी है। ब्रेक पर जाने से पहले हमने बात की नीलम जी से, जिनकी ये समस्या थी कि उनका जो बेटा है फैशन डिज़ाइनिंग में जाना चाहता है, लेकिन उनका एक ओवरऑल जो रहने का तौर तरीका है वो उनको लग रहा है कि गलत हो रहा है। तो ये करियर कितना सही है और साथ में जो उनका lifestyle है उसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो कैसे सॉल्व की जाए?
इसमें ना नीलम जी को दो इश्यूज़ का ध्यान रखना है। एक तो इस उम्र में एडोलेसेंस में अपनी आइडेंटिटी क्रिस्टलाइज नहीं हुई होती है, तो बच्चे एक्सपेरिमेंट करते हैं, you know, और अगर उन्होंने को, कोई रोल मॉडल देखा है तो वो रोल मॉडल किस तरह से ड्रेस करता है, कैसे चलता है, कैसे खाता है, कैसे पीता है, वो उसको टोटली अडॉप्ट कर लेते हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
पोस्टर्स भी उन्हीं के लगाएंगे। और अगर आप हमारे कंट्री के मेल फैशन डिज़ाइनर्स को देखें, क्यों हमारे कंट्री के, आप फ्रांस या एनीवेयर के देखें, तो वो थोड़ी सी इस तरह की हरकतें करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो क्या ये लड़का सिर्फ रोल मॉडल को कॉपी कर रहा है कि there is an deeper issue with sexual orientation, उसका सेक्सुअल ओरिएंटेशन तो क्या उस तरफ नहीं है?
जी। जी। हम्म हम्म।
और पेरेंट्स के लिए ये मानना या एक्सेप्ट करना एक बहुत मुश्किल बात, कठिन बात है, लेकिन रियलिटी को हमेशा फेस करना चाहिए और इसमें कोई शर्माने की या उसको you know पर्दों के पीछे रखने की बात नहीं है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी।
एक आप उससे बैठकर बात करें कि what exactly is the issue, why is he dressing like this.
हम्म हम्म। जी।
और अगर आपको अनकंफर्टेबल लगता है being a mother talking to your son like that, तो आप उसको कोई साइकोलॉजिस्ट के पास ले जाएं और उनसे पहले बात कर लें कि ये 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 बात है।
जी।
जहाँ रही फैशन डिज़ाइनिंग की बात, इस दुनिया के सबसे बढ़िया और उम्दा फैशन डिज़ाइनर्स मेल्स हैं और ये एक field बहुत बड़ा field है, इसमें खूब पैसा है, बहुत स्पेशलाइजेशंस भी हैं।
जी।
सिर्फ fashion is not only about clothes, it could be आप स्पेशलाइज कर सकते हैं in footwear, in night wear, in sports wear, in accessories, in wristwear design, eyewear design, you name it.
इतने accessories. ji. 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 Ji.
And आप दे, देखते जाएंगे क्या, look at the number of fashion weeks that we have and how fashion conscious everybody has become.
ji. जी, यानी फैशन इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा बड़ी है, इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हैं, करियर बहुत बड़ा है।
Yes. और एक उसमें एक सॉलिड करियर भी बन सकता है।
जी। जी।
It is not just डेब्यूटेंट करियर के you know housewife थोड़ा डैबल कर रही है या लड़की, इसमें एक सॉलिड करियर लड़के भी बना सकते हैं।
जी, जी। जी। जी, तो नीलम जी अगर आपके बेटे फैशन डिज़ाइनर बनना चाहते हैं तो जैसा कि प्रवीण जी ने कहा कि ये बहुत बढ़िया करियर है, अगर वो क्रिएटिव हैं तो इसमें ये बहुत आगे जा सकते हैं। और जो दूसरा आपको लगता है कि एक जो जेंडर का प्रॉब्लम ऐसा आपको लग रहा है कि वो इस तरीके से बिहेव कर रहे हैं जो आपको अनकंफर्टेबल लग रहा है, उसके लिए अगर आपको लगता है कि सीरियस प्रॉब्लम हो रही है तो आप किसी साइकोलॉजिस्ट को भी कंसर्न कर सकते हैं। फिलहाल हमारे साथ जुड़े हैं अनिल मेरठ से। अनिल जी अपना सवाल पूछिए।
हाँ मैडम नमस्ते।
जी नमस्ते।
मैं अनिल वर्मा बोल रहा हूँ मैडम। मेरा एक क्वेश्चन है कि जैसे छोटे बच्चे होते हैं तो ऐसे हम उनके साथ क्या बिहेव करें कि मतलब जैसे जैसे उनकी बढ़ते रहेंगे तो हमें उनकी जो मतलब उनके जो मतलब किस लाइन में वो जाना चाहते हैं हमें उनकी ये बात कैसे पता लगे?
जी।
ऐसा हम उनके साथ क्या बिहेव करें जिससे कि हमें पता लग जाए कि वो कि, किस लाइन में जाना चाहते हैं।
जी। जी, कैसे पता लगाया जा सकता है कि बच्चे का ही क्या ड्रीम है? आपको क्या लगता है?
मुझे लगता है कि आपको पहले बच्चे को parents are the best equipped to help their children select the right career and they are also the worst equipped.
ji. hmm, hmm. Ji.
You know it's a paradox really, है
hmm, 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 hmm.
Completely agree.
ना?
जी।
तो बेस्ट हम बेस्ट इक्विप्ड की बात करते हैं क्योंकि आप वाकई इतना टाइम स्पेंड करते हैं बच्चे को।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप ऑब्जर्व करें कि स्टडीज़ के तरफ उसका रुझान है कि नहीं, स्टडीज़ के अलावा ये बच्चा क्या करता है, सोशल है कि नहीं, इंट्रोवर्टेड है, टीम स्पिरिट है कि नहीं, म्यूज़िक सुनता है कि फ्रेंड्स के साथ बातें करना प्रेफर करता है, कंप्यूटर में लगा रहता है कि किताबें पढ़ता है, हेल्पफुल है कि नहीं, घर के और कामों में कुकिंग हो, गार्डनिंग हो या वगैरह वगैरह, तो उसमें उसकी रुझान है कि नहीं, तो ये ऑब्जर्व आप करें।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और इतने अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उसके ऊपर डेफिनेट करियर्स न थोपें।
जी।
इन द सेंस आप हर जब भी आप घर में अलग-अलग आपके दोस्त या आपके रिलेटिव्स आएँ तो वो ऑब्वियस है कि वो अलग-अलग चीज़ कर रहे होंगे।
जी।
कोई डॉक्टर होगा, कोई टीचर होगा, कोई बिजनेसमैन होगा, कोई एंटरप्रेन्योर होगा, कोई टीचर, साइंटिस्ट वगैरह वगैरह।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो आप इनकरेज करें कि आपके बच्चे उन लोगों से मिले और वो लोग अपने आपके बच्चों को बताएँ कि वो क्या कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी।
ये अभी से लेकर क्लास टेंथ तक आपको सिर्फ उनकी आँखें खोलनी है कि इस दुनिया में ये, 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 ये और ये है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
बच्चे जब मेरे पास आते हैं तो मैं एक उनको छोटा टेस्ट देती हूँ, it's called the eye opener.
hmm, hmm.
तो उसमें मार्क्स को नहीं देखते, आईक्यू तो जो इनके स्कूल में किस तरह के मार्क्स आते हैं उससे पता चल जाता है, लेकिन बाकी उनके करियर इंटरेस्ट क्या है, उनकी पर्सनालिटी क्या है, उनकी एप्टीट्यूड एबिलिटी क्या है, तो उसको जांच के हम मैच करते हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी, वहीं से इवैल्यूएट होता है। जी। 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 जी।
आप जानते हैं कितने करियर्स, 3540 करियर्स के साथ मैचिंग होती है।
जी।
तो that is the number of careers that are there in the world.
ji, उनको बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिलता है, शायद उनको लगता है कि जो वो करना चाहते हैं उनको करियर का पाथ भी नहीं पता होता, तो ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। तो आप उनको सिर्फ एक्सपोज करें, आप ऑब्जर्व करें और उनको एक्सपोज करें, बस।
जी। जी, तो ये इन दोनों तरीके से बहुत हो सकता है कि आप पता कर पाएँ कि आपका बच्चा क्या बनना चाहता है जिसमें वो अपना करियर बना सके। फिलहाल हमारे साथ जुड़े हैं साहिल पंजाब से। साहिल जी अपना सवाल पूछिए।
Good evening ma'am.
जी गुड इवनिंग।
मैम मैं मीडिया में एडिटिंग में जाना चाहता हूँ।
हम्म हम्म।
पर मैम पेरेंट्स चाहते हैं कोई बड़ा ऑफिसर बनो, वो एडिटिंग को लो कैटेगरी का मानते हैं, तो मैम मैं क्या करूँ?
जी। अ, जी साहिल जी, यही हम बात कर रहे हैं कि पेरेंट्स आपकी एजुकेशन में बहुत पैसा भी लगाते हैं, आपके साथ ही वो अपने सपने पूरे करना चाहते हैं जो गलत भी नहीं है। तो ये तालमेल कैसे बनाएं, आप उस करियर में कैसे अपना आगे भविष्य बना सकते हैं, ये हम जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। कैसे बनाएं आप अपना करियर, अपने सपनों का करियर और पेरेंट्स की रजामंदी के साथ, ये आज हम jaago में जानने की कोशिश कर रहे हैं। अ, साहिल जी की समस्या के बारे में हम जानेंगे, उससे पहले बात करेंगे, अ, मधु से, जिन्होंने हमें फरीदाबाद से कॉल किया है। मधु जी अपना सवाल पूछिए। मधु जी अपने घर के टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए पहले।
I just want to ask you that uh, I want to I want to make my career by I just want to help some poor and needy people, but how can I just don't know.
आप जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी मदद करना चाहते हैं, किस field में मदद करना चाहते हैं?
About their uh, learning, about their education, especially.
ji जी बिल्कुल। अ, सबसे पहले हम साहिल जी की समस्या के बारे में बात करते हैं कि पेरेंट्स चाहते हैं कि वो ऑफिसर बने, तो सबसे पहले तो वो समझाएं कैसे कि वो मीडिया में अपना करियर बनाना चाहते हैं।
Perfectly all right. The own इस वक्त मैं साहिल को सिर्फ एक ही सलाह दूंगी। ऑब्वियसली पेरेंट्स चाहते हैं ऑफिसर बने और वो एक मीडिया लाइन चूज़ करना चाहते हैं जो अकॉर्डिंग टू द पेरेंट्स बहुत ही फ्लक्चुएटिंग होती है और बहुत ही अनएक्सपेक्टेड होती है एंड डे नाइट शिफ्ट बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है।
जी। जी, बिल्कुल। हम्म।
You don't know where you going to land up. Sahil से सबसे बड़ा क्वेश्चन ये, कितना भी स्ट्रेस आए उसे you stress में चेंज करना सीख लो।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
Relax yourself first. Secondly, जब आप पेरेंट्स को पुट फॉरवर्ड करो चीज़ें, तो सबसे पहले जितने भी मीडिया के लोग हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ तैयार करो।
हम्म।
Convince your parents on the basis of facts and figure. अपने पेरेंट्स को आप सही तरीके की पिक्चर्स और फिगर्स दिखाकर तब उनसे बात करो।
हम्म। जी।
सेकेंडली, उनकी पेरेंट, पेरेंट्स के क्वेश्चंस को नज़रअंदाज नहीं करना है।
हम्म,
कोई भी कितना भी इलॉजिकल क्वेश्चन साहिल को लगे अपने पापा का या मम्मी का, उसे साइड में रख के या ना समझने वाला कोई क्वेश्चन उस तरीके से ना करे, उनकी बात भी उसी तरीके से समझे, उसे भी एक्सेप्टेंस।
हम्म। जी। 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 जी, तो यहाँ पे पुनीता जी बेस्ट यही रहेगा कि जो भी फैक्ट्स फिगर्स के साथ उनको कन्विंस करें और बताएं कि वो इसमें भी अपना करियर बना सकते हैं।
यस,
तो जैसे कि उन्होंने कहा मीडिया में एडिटिंग लाइन, तो अगर वो पेरेंट्स हमें सुन रहे हैं तो आप उनको समझाना चाहेंगे कि ये भी बहुत अच्छा करियर है, उनका बेटे का सपना है, ये वो कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हैं और ज जहाँ रही अफ़सर की बात, आप मीडिया में ऑफ़िसर हो सकते हैं and have it's far more paying and far more glamorous also.
जी। जी। ji.
The other thing is Sahil के पेरेंट्स साहिल को ये uh, एक बात समझ लेनी चाहिए कि जब आप अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने की कोशिश करते हो उसमें uh, अपना भी क्लैरिटी आ जाएगा।
ji. हम्म, हम्म। जी, बिल्कुल।
In your in the process of trying to convince your parents you will gather information.
जी।
फिर आपको पता, आप लोगों से मिलेंगे जो एक्चुअली ये काम करते हैं, not just from what you have seen और हर्ड।
हम्म, हम्म। जी, जी।
आप uh, कह रहे हैं कि मीडिया में एडिटर बनना चाहते हैं।
हम्म।
अब मीडिया में जो एक फिल्म में एडिटर जो काम करते हैं और एक प्रिंट मीडियम में एडिटर जो काम करते हैं और टेलीविज़न में जो एडिटर काम करते हैं, बहुत अलग-अलग तरह का काम होता है। तो पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि आप कौन से मीडियम में एडिटर बनना चाहते हैं, हुँ?
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और एडिटिंग वाकई होता क्या है?
हम्म, हम्म।
अगर फिल्म में तो एडिटर का बहुत ही भारी रोल होता है।
जी, जी।
एक फिल्म एक एडिटर बनाता है, actually it's at the editing table.
जी, जी, उसकी बहुत Acknowledgement होती है, अवार्ड्स भी मिले जाते हैं अगर आपका काम अच्छा है।
बिल्कुल, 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 एब्सोल्युटली।
जी।
तो पहले तो आपको ये देखना है कि आप कौन से मीडियम में एडिटिंग करना चाहते हैं।
जी, यहाँ पे प्रवीण जी हम उनको यही कहेंगे कि क्लैरिटी के साथ अगर वो बात करेंगे तो अपने पेरेंट्स को ज़्यादा अच्छी तरह से कन्विंस कर पाएंगे।
बिल्कुल।
अब हम आते हैं मधु जी की समस्या पर, वो हेल्प करना चाहती हैं, सिखाना चाहती हैं एजुकेशन में, क्या कर सकती हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल। आप अ, किसी भी तरह से हेल्प कर सकती हैं। एक तो होता है कि भई आप सोशल वर्कर बनो, झोला लटकाओ और फिर जाके स्लम्स में काम करो वगैरह-वगैरह।
जी। हम्म।
लेकिन अगर आप शि- शिक्षित हैं तो आप अपने आसपास में जो बच्चे हैं, जो आपके सर्वेंट्स हैं, आपके घर में जो काम कर रहे हैं, जो माली है, आसपास में जो बच्चे रहते हैं, उन्हीं को आप जो स्कूल में जाते हैं, ऑब्वियसली वो बहुत फैंसी स्कूल्स में नहीं जा पाते होंगे, गवर्नमेंट स्कूल्स में होंगे, तो उनका आप होमवर्क चेक करें।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और उनका उनकी इंग्लिश ऑब्वियसली बहुत वीक होगी, तो अगर आप उनको इंग्लिश में थोड़ा सा कन्वर्सेंट बना देंगे तो यही एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। तो मधु जी का जो पर्पस है वो उससे बहुत अच्छे से सॉल्व हो सकता है, वो सर्व करना चाहती हैं सोसाइटी को, ये बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल। आजकल एक टीच इंडिया कैंपेन है, just sign up for the
जी। हम्म, हम्म।
Hindustan Times.
Teach India campaign. आपको सिर्फ दो घंटे हफ्ते में तीन बार निकालने हैं साढ़े तीन महीनों के लिए।
जी। जी। जी।
तो अगर आप साइन अप करते हैं टीच इंडिया कैंपेन के लिए तो आप बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
जी। जी, बिल्कुल। तो इस तरीके से वो अपना पर्पस भी सॉल्व कर सकती हैं और सोसाइटी को भी सर्व कर सकती हैं। चलते-चलते पुनीता जी आपसे एक सवाल पूछेंगे, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे आता है कि जो इमोशनल ब्लैकमेलिंग हो जाती है, आप कन्विंस भी कर लेते हैं, सब कुछ हो जाता है, पर जहाँ पेरेंट्स इमोशनल हो जाते हैं तो वो समस्या एक बन जाती है, कैसे उसको डील किया जाए?
सी इमोशनल जो uh, जिस उससे इमोशनल ट्रेनिंग या बच्चों को दी जाती है या मम्मियाँ जो स्पेशली रो रो के हाय तुम अपने पापा की बात नहीं सुनोगे, उस तरीके में भी बच्चों को भी इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म, हम्म। जी।
बहुत से बच्चे उसमें तब तो बह जाते हैं और लेटर ऑन रियलाइज़ करते हैं कि तब अगर हमने बोल दिया होता तो शायद नहीं होता।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
धीरे धीरे वो भी संभल जाएंगे।
जी, तो ध्यान रखना होगा आपको पहले, जी संयम बनाना होगा और सबसे पहले खुद पर कॉन्फिडेंस रखना होगा, क्योंकि अगर हम एक और आपको स्टडी बताएं तो ये थोड़ी चौंकाने वाली है कि जब आप ज़बरदस्ती अपने बच्चे पर कोई करियर थोपते हैं तो वो बच्चा हर सात साल में जॉब चेंज करना चाहता है और अपने पूरे लाइफ स्पैन में वो कम से कम तीन बार अपना करियर बदलता है।
संयम बनाए रखें।
ये एक चौंकाने वाले आंकड़े हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि आप अपने बच्चों के सपनों को समझें, आप कोशिश करें कि आप वहीं पर वो सपोर्ट करें ताकि वो अपने करियर में बहुत सक्सेसफुल हो सके। पुनीता जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका jaago में आने के लिए।
Thank you for calling.
परवीन जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।